How to fix Play Store not download app problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है प्ले स्टोर पे डाउनलोडिंग का प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। यदि दोस्तों आप कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं और दोस्तों आपका जो एप्लीकेशन है यहाँ पर डाउनलोड नहीं हो पा रहा है या फिर इंस्टॉल नहीं कर पा रहा है, ठीक है, तो ऐसा कोई प्रॉब्लम है तो आप कैसे फिक्स कर सकते हैं। आज की इस वीडियो पर दोस्तों मैं आपको कंप्लीट सॉल्यूशंस, इंस्ट्रक्शन सब कुछ देने वाला हूँ, जिससे आप कर लोगे तो दोस्तों आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पर ज़्यादा देर नहीं करते और वीडियो को कर देते हैं शुरू। लेकिन उससे पहले यदि आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक करना मत भूलेगा। और दोस्तों यदि आप ऑनलाइन से पैसा वगैरह कमाना चाहते हैं तो आप हमारा वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक चेकआउट कर सकते हैं और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज भी कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम देखते हैं इसका सॉल्यूशन। तो सबसे पहले तो दोस्तों ऐसा जो प्रॉब्लम है मुझे भी काफ़ी बार आया है। कई बार दोस्तों यहाँ पर बता दें कि आ, कुछ ऐसा वैसा एरर है जिसके कारण इंस्टॉल नहीं कर पा रहे, और यार फिर कई बार यहाँ पर ऐसा प्रॉब्लम शो करते हैं कि आपका ऐप जो है इंस्टॉल नहीं हो पाते, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों ऐसा प्रॉब्लम रहता है, तो ये सब आ, फिक्स करने के लिए हमें ही कुछ सॉल्यूशन करना पड़ता है, ठीक है। तो उसका हेल्प सपोर्ट में जाके भी हम कुछ करते तो उससे भी फिक्स नहीं होते। तो ये प्रॉब्लम जो आते हैं डाउनलोडिंग का, उससे हमें ही फिक्स करना होता है, ठीक है। तो इसको फिक्स करने के लिए तो दोस्तों आपको सबसे पहले तो आपका जो स्पेस है मोबाइल का उसको चेक कर लीजिए। यदि स्पेस फुल है तो स्पेस को थोड़ा बहुत क्लियर कर लीजिएगा, ठीक है। यदि आप बड़ा वाला एप्लीकेशन ले रहे हैं कम से कम एक दो जी बी का, तो उसमें स्पेस होना चाहिए, तो ही दोस्तों आपका एप्लीकेशन इंस्टॉल हो पाएगा, ठीक है। और दोस्तों इंटरनेट कनेक्शन मेन है तो इंटरनेट कनेक्शन को भी चेक कीजिएगा। तो ये सब दोस्तों यदि ठीक है फिर भी प्रॉब्लम आता है तो ही आपको सॉल्यूशन करना होता है, ठीक है। तो आप सबसे पहले इसको चेक कीजिए, इससे प्रॉब्लम फिक्स नहीं हो रहा है तो मोबाइल को रिस्टार्ट करके भी देखिएगा, रिस्टार्ट से भी काम नहीं होता है तो दोस्तों सेटिंग पर जाइए, ठीक है। तो सेटिंग पर जाके दोस्तों आपको यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके एप्लीकेशन पर जाना है। तो यहाँ पर जाके दोस्तों आपको मैनेज ऐप्स ओपन कर लेना है और दोस्तों यहाँ पर आपको इंस्टॉल ऐप या फिर आपको ऐप मैनेजमेंट करके भी मिल जाएगा। तो बेसिकली एप्लीकेशन के अंदर पे आपको आ जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पर शो ऑल ऐप्स कर देना है, ठीक है। थ्री डॉट में क्लिक करके शो ऑल ऐप कर देना है। उसके बाद यहाँ पर टाइप करना है प्ले, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों प्ले इसलिए टाइप करना है क्योंकि दोस्तों आपको यहाँ पर प्ले स्टोर मिल जाएगा, प्ले सर्विस मिल जाएगा। तो सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर आपको प्ले स्टोर ओपन करना है। उसके बाद इसको कर देना है क्लियर डेटा, ठीक है। तो इसका डेटा क्लियर करने के बाद आपको यहाँ पर जाना है रिस्ट्रिक्ट डेटा यूजेस और इसको ऑफ कर दीजिएगा, ठीक है। यदि ऑन है तो ऑफ कीजिए, यदि ऑफ है तो ऑन कीजिए। तो यदि ऑन रहने से ऑफ करके इसको ऑन करना है, उसके बाद ओके करना है, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों आपको जाना है गूगल प्ले सर्विस। तो यहाँ पर दोस्तों ये दोनों एक कनेक्टेड एप्लीकेशन है। यदि आप इन दोनों को ही फिक्स नहीं करोगे तो आपका आ, काम नहीं होगा, ठीक है। आपको क्लियर डेटा कर देना है मैनेज स्पेस पर जाके।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लियर डेटा, तो इसका भी डाटा को क्लियर कर दीजिएगा और same process restrict data uses में जाके इसको यहाँ पर ऑन ऑफ कर दीजिएगा। और दोस्तों यहाँ पर ये करने के बाद आपको एक और ऑप्शन मिलेगा जो कि यहाँ पर, आ, Google play, Google service framework मिलेगा, ठीक है। तो उसको भी हम आइए सर्च करते हैं। आ, तो यहाँ पर दोस्तों हमें टाइप करना है जी डबल ओ, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाला, ठीक है, फ्रेम्स फ्रेमवर्क, सर्विस फ्रेमवर्क। तो उसको भी दोस्तों यहाँ पर आपको फोर्स स्टॉप कर देना है। तो फोर्स स्टॉप करने के बाद दोस्तों आप दोबारा से जाके चेक कीजिए, आपका प्रॉब्लम इसी से ही डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको आखिर में एक दो सॉल्यूशन बताऊंगा ऐप डाउनलोड नहीं होने के लिए, ठीक है। आखिर में दोस्तों मैं आपको प्ले स्टोर के अंदर पर जाके कुछ सेटिंग बताऊँगा जिसके कारण आपको ये प्रॉब्लम भी आ सकते हैं, ठीक है। तो आपको वो भी देख लेना है। और दोस्तों यहाँ पर वीडियो और, आ, सॉल्यूशन मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है। तो वीडियो को देखते रहिएगा। यदि, आ, जो मैंने आपको सॉल्यूशन बताया उसको ट्राई कर लिया है फिर भी प्रॉब्लम फिक्स नहीं हो रहा है तो दोस्तों आप मैनेज स्पेस पर ही रहिए और दोस्तों यहाँ पर से ही आपको वो प्रॉब्लम फिक्स करना है, ठीक है। आपको क्या करना है अभी, आपको यहाँ पर सिर्फ प्ले स्टोर को सर्च करना है। तो प्ले स्टोर को टैप करके ओपन कर दीजिएगा और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं अनइंस्टॉल अपडेट, ठीक है। यदि अपडेट करके रखा है तो अनइंस्टॉल करना चाहिए। तो अनइंस्टॉल करने के बाद दोस्तों आप जाके चेक कीजिए, इससे आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा, ठीक है। यदि दोस्तों यहाँ पर अनइंस्टॉल करने के लिए कुछ भी नहीं है, अपडेट नहीं किया है, तो दोस्तों आपको अपडेट करना होगा। अपडेट करने का ऑप्शन मैं आपको आगे बता देता हूँ, ठीक है। तो ये कर लीजिएगा। आइए मैं आपको अपडेट कैसे करना है वो भी बता देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जाना है प्ले स्टोर पर, उसके बाद थ्री लाइंस पर क्लिक करना है, उसके बाद सेटिंग ओपन करना है और स्क्रॉल डाउन करके आपको यहाँ पर प्ले स्टोर वर्जन के ऊपर में टैप करना है। तो अपने आप ही अपडेट हो जाएगा यदि अपडेट अवेलेबल है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको ये सॉल्यूशन करना है, उसके बाद चेक कर लीजिएगा, प्रॉब्लम आपका फिक्स हो जाएगा, आपको प्रॉब्लम आगे नहीं शो किया करेगा, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर बात आते हैं सेटिंग। तो यहाँ पर दोस्तों आपको डाउनलोड प्रेफरेंस को चेक करना है, ठीक है। यदि दोस्तों आपने यहाँ पर वाईफाई लगाया हुआ है, मान लीजिए वाईफाई लगाया हुआ है और दोस्तों यहाँ पर आप इंस्टॉल कर ले मोबाइल डेटा से, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो डाउनलोडिंग है वो काम नहीं करेगा, आपको करना है ओवर एनी नेटवर्क, डन कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप प्ले स्टोर को यहाँ पर आ, रिसेंट पर क्लिक करके रिस्टार्ट कर दीजिएगा और जाके चेक कीजिएगा, आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। तो दोस्तों ये एक कंप्लीट सॉल्यूशन जो है मैंने आपको बता दिया है। यहाँ पर दोस्तों जितने भी प्ले स्टोर को फिक्स करने का तरीका है, जितने भी सॉल्यूशन है, मैंने आपको सबके सब बता दिया है। आप पूरा सॉल्यूशन को ट्राई कीजिए, आपका प्रॉब्लम इसी से ही पूरा डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको जो है वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.